दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का दसवां और आखिरी भाग, जिसमें आज की वीडियो में हम भारत की प्रमुख झीलें, राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण, भारत के प्रमुख संगठन और संस्थान, पर्यावरण के क्षेत्र में दिए जाने वाले प्रमुख पुरस्कार तथा पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण दिवसों से संबंधित प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का दसवां भाग। दोस्तों सबसे पहले आज की वीडियो में हम भारत की प्रमुख झीलें और उनसे संबंधित राज्यों के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे उत्तराखंड राज्य की प्रमुख झीलें, जिसमें भीमताल, खुरपाताल, नैनीताल और नौकुचिया ताल प्रमुख हैं। तो देखिए उत्तराखंड की प्रमुख झीलों में भीमताल, खुरपाताल, नैनीताल, तल्लीताल, नौकुचिया ताल हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारे राजस्थान राज्य में भी, राजस्थान में कई झीलें हैं, जिसमें नक्की झील, पोवई झील, सिद्धेश्वर झील, इसके अलावा कोडारी, पुष्कर झील, आना सागर, पिछोला झील और फतेह सागर झीलें हैं। तो देखिए राजस्थान में कई सारी झीलें हैं, जिसमें नक्की, पोवई, सिद्धेश्वर, कोराडी, पुष्कर, आना सागर, पिछोल और फतेह सागर हैं। उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलें देखिए, हम इसमें उनसे संबंधित झीलों को भी कवर करेंगे। मानसी गंगा, दोस्तों मानसी गंगा ये मथुरा जिले में स्थित है। रामगढ़ ताल ये गोरखपुर का, गोरखपुर में स्थित है और इसे दोस्तों महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जा रहा है। लक्ष्मी ताल ये झांसी जनपद में स्थित है। इसके अलावा अनेक झीलें भी हैं उत्तर प्रदेश में, जो कई झीलें इसमें रामसर आर्द्रभूमि जो है संगठन के अंतर्गत शामिल हैं। तो आप यूपी स्पेशल के अंतर्गत प्रमुख झीलों से संबंधित जो प्रश्न हैं उनको आप देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए मानसी गंगा मथुरा में गोवर्धन के पास, रामगढ़ ताल गोरखपुर में और लक्ष्मी ताल झांसी में स्थित है। आइए देखते हैं दोस्तों मध्य प्रदेश में जो प्रमुख झीलें हैं उसमें सागर झील, रानी तालाब और शिवपुरी झील प्रमुख हैं। इसके अलावा दोस्तों भारत की प्रमुख झीलों में डल झील आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। मोती झील, मोती झील जो है ये मोतिहारी जनपद बिहार में स्थित है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के कानपुर में भी दोस्तों मोती झील स्थित है।
एक प्रश्न आपके लिए है, मिरिक झील कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। मैप में आप देख रहे हैं, लेकिन इसको याद करने की दृष्टि से मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि मिरिक झील कहाँ है, आपको बताना है। दोस्तों ट्विन झील, ट्विन झील आपका नागालैंड में है। लक्ष्मी नारायण बारी झील ये त्रिपुरा अगरतला में है। इसके अलावा रविंद्र सरोवर आपका पश्चिम बंगाल में है। बिंदुसागर झील ओडिशा में है। इसके अलावा देखिए चन्नापाटन और बेलांदूर ये कर्नाटक राज्य में स्थित हैं। ऊटी और कोडई कनाल ये तमिलनाडु राज्य में स्थित हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों गंगा संरक्षण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रावधानों को। सबसे पहले हम राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण के बारे में जानेंगे। दोस्तों गंगा नदी, राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री पदेन अध्यक्ष होते हैं। और राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण की स्थापना 20 फरवरी 2009 को की गई थी। दोस्तों इसके पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं और सदस्य कौन होते हैं? तो गंगा नदी के प्रवाह मार्ग में आने वाले सभी राज्यों के मुख्यमंत्री राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण के सदस्य होते हैं। इसका उद्देश्य क्या है? तो गंगा नदी के संरक्षण को सुनिश्चित करना राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन का उद्देश्य है। दोस्तों इस प्राधिकरण का कार्यप्रणाली जो है वो ये है कि गंगा नदी के लिए योजना, वित्त, निगरानी और नियामक का कार्य करना है और नेतृत्वकर्ता राष्ट्रीय स्तर पर नदी संरक्षण के प्रयास करते हैं। और दोस्तों दीर्घावधि उद्देश्य राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का है कि वर्ष 2020 तक गंगा को औद्योगिक अपशिष्ट और अशोधित सीवेज जल से मुक्ति दिलाना है। तो देखिए यहाँ पर एक प्रश्न सबसे महत्वपूर्ण है दोस्तों, राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन 20 फरवरी 2009 को हुआ था। इसके पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं और सदस्य जो हैं वो गंगा के प्रवाह में आने वाले सभी राज्यों के मुख्यमंत्री। तो यहाँ पे आपसे एक प्रश्न बनता है कि गंगा नदी कितने राज्यों से होकर बहती है। अब आइए देखते हैं दोस्तों केंद्रीय गंगा प्राधिकरण के बारे में। देखिए केंद्रीय गंगा प्राधिकरण 1985 में इसकी स्थापना हुई, जिसके संस्थापक तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे। और केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का वर्तमान नाम राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण है, जिसके पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। और केंद्रीय जो राष्ट्रीय गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण है, इसका उद्देश्य है प्रदूषित नदियों के किनारे वाले विभिन्न शहरों में प्रदूषण के समाप्ति के कार्यों के जरिए नदियों के जल की गुणवत्ता में सुधार करना।
गंगा नदी के संरक्षण और इनकी सुरक्षा से संबंधित एक योजना है महत्वाकांक्षी नमामि गंजे, नमामि गंगे योजना। दोस्तों, सबसे पहले केंद्रीय बजट 2014-15 में नमामि गंगे योजना का प्रारंभ किया गया था और ये एकीकृत गंगा विकास परियोजना है जो दो हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए का आवंटन जिसके लिए किया गया है। और नमामि गंगे योजना के अंतर्गत गंगा घाटों का सौंदर्यीकरण जो है महत्वपूर्ण शहरों में किया जाना है और इसके प्रावधानों में निर्मल धारा, इसके अलावा नगर पालिका द्वारा सीवेज प्रबंधन कार्यों को सुनिश्चित करना, ग्रामीण क्षेत्रों का सीवेज प्रबंधन, औद्योगिक अपशिष्ट प्रबंधन और अविरल धारा इत्यादि को बनाए रखना है। अब आइए जानते हैं दोस्तों गंगा कार्य योजना के बारे में। तो Ganga action plan का प्रथम चरण 1985 में प्रारंभ हुआ था, दूसरा चरण इसका अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में और इसका अनुमोदन गोमती एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान को संयुक्त रूप से उन्नीस सौ तिरानवे में इसको संयुक्त करके किया गया। और उन्नीस सौ तिरानवे के प्रारंभ में प्रथम चरण, 2004 से द्वितीय चरण और 2016 से जो है गंगा कार्य योजना का तृतीय चरण प्रारंभ किया गया है। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ विशिष्ट तथ्यों को देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना कहाँ की गई है? लखनऊ में। सुनामी की उत्पत्ति का कारण क्या है दोस्तों? तो आप जानते हैं समुद्र के भीतर उत्पन्न भूकंपी तरंगें सुनामी की उत्पत्ति का कारण है। अगला प्रश्न है, मौसम विज्ञान संबंधी प्रेक्षण के लिए गुब्बारों को भरने में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो ये हीलियम गैस है। और डायनासोर्स का कब्रिस्तान के नाम से कौन प्रसिद्ध स्थल है? तो ये है मोंटाना, अमेरिका। और अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि वह भारतीय कृषि वैज्ञानिक जिसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी द्वारा फादर ऑफ इकोनॉमिक ecology की उपाधि दी गई है, तो ये हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। अब आइए देखते हैं दोस्तों मैप के माध्यम से यानी मानचित्र के माध्यम से भारत के प्रमुख संगठन और संस्थान और उनसे संबंधित राज्यों को देखते हैं। दोस्तों एक प्रश्न आता है कि हिमालयी पर्यावरण और विकास का गोविंद बल्लभ पंत संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो ये अल्मोड़ा उत्तराखंड में स्थित है। भारत का वन्य जीव संस्थान देहरादून उत्तराखंड में स्थित है। और इसी प्रकार Indian Institute of Ecology and Environment ये नई दिल्ली में स्थित है। दोस्तों भारतीय वन प्रबंधन संस्थान यानी इंडियन फॉरेस्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट तो ये आपके भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है। आयुर्वेद का राष्ट्रीय संस्थान जयपुर राजस्थान में। और दोस्तों केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान यानी Central Arid Zone Research Institute ये जोधपुर राजस्थान में स्थित है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी तो ये पुणे में स्थित है। और दोस्तों पोषण का राष्ट्रीय संस्थान यानी जो नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर न्यूट्रिशन ये आपका हैदराबाद में स्थित है।
अब आइए देखते हैं दोस्तों अंटार्कटिक में स्थित प्रमुख संस्थानों के बारे में। तो अंटार्कटिक आप जानते हैं दोस्तों, भारत का पहला अनुसंधान केंद्र अंटार्कटिक में दक्षिण गंगोत्री था, दूसरा अनुसंधान केंद्र मैत्री नाम से था और तीसरा अनुसंधान केंद्र भारत का ये जो है भारती नाम से। तो याद कर लीजिएगा, गंगोत्री, मैत्री और भारती ये अंटार्कटिका के प्रमुख जो संस्थान और अभियान हैं। दोस्तों परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण दिवस और उनके थीम जान लेते हैं 2021 के। विश्व आर्द्र भूमि दिवस यानी वर्ल्ड वेटलैंड डे 2021 का थीम है आर्द्र भूमि और जल। विश्व पर्यावरण दिवस 2021 का इकोसिस्टम रेस्टोरेशन। विश्व जल दिवस 2021 का थीम है वैल्यूइंग वाटर और विश्व वन्य जीव दिवस 2021 की थीम है वन और आजीविका, लोगों और ग्रह को बनाए रखना। इसके अलावा विश्व शौचालय दिवस 2020 का थीम था सतत स्वच्छता और जलवायु परिवर्तन। अब आइए देखते हैं दोस्तों पर्यावरण के क्षेत्र में दिए जाने वाले प्रमुख पुरस्कार और उनकी विशिष्टताओं को। देखिए, पहला है इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार। तो ये किस क्षेत्र में दिया जाता है दोस्तों? पर्यावरण के क्षेत्र में सार्थक योगदान देने वाले संगठन और व्यक्ति दोनों को इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है। टायलर पुरस्कार, तो ये महत्वपूर्ण पुरस्कार दोस्तों पर्यावरण सुरक्षा और पारिस्थितिकी क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। बोरलाग पुरस्कार कृषि और पर्यावरण के क्षेत्र में और राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार स्वच्छ प्रौद्योगिकी यानी क्लीन टेक्नोलॉजी एंड डेवलपमेंट के लिए दिया जाता है। ग्लोबल 500 पुरस्कार ये पर्यावरण संरक्षण के लिए किए गए उत्कृष्ट कार्यों के रूप में के लिए दिया जाता है। आइए देख लेते हैं दोस्तों जो पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण दिवस हैं जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। देखिए, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 21 मार्च को वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे मनाया जाता है। विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को। तो देखिए, जल दिवस पहले यानी जल पहले है, ज़्यादा मात्रा में है तो 22 मार्च को है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इसके अलावा 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस यानी Environment डे मनाया जाता है और 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस, विश्व ओजोन दिवस आपका 16 सितंबर को और विश्व पर्यावास दिवस अक्टूबर के प्रथम सप्ताह को, विश्व पशु दिवस दोस्तों 4 अक्टूबर को मनाया जाता है। और इसी तरह देखा जाए तो विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को और 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस मनाया जाता है। तो ये पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण दिवस और तिथियां थीं जो परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं।
अब आइए देखते हैं दोस्तों, समुद्री अम्लीयता में वृद्धि के दुष्प्रभाव क्या-क्या हो सकते हैं, यानी समुद्र में अगर एसिडिटी की मात्रा बढ़ती है तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि होती है, जिसके कारण समुद्री अम्लीयता में भी वृद्धि होती है। और इसके दुष्प्रभाव क्या होते हैं या प्रभाव सबसे पहले जानते हैं। तो दोस्तों जब समुद्री अम्लीयता में वृद्धि होती है तो प्लैंकटन की उत्पादकता में कमी होती है। इसके अलावा कार्बोनेट आयन में कमी आती है और पादप लौकी डिंबकों की उत्तरजीविता प्रतिकूल रूप से प्रभावित होती है और साथ ही साथ प्रवाल विरंजन होता है। प्रवाल विरंजन, देखिए प्लैंकटन की उत्पादकता में जो कमी होती है उसका प्रभाव ये होता है कि मत्स्य उत्पादन में गिरावट होती है। कार्बोनेट आयन की कमी से कैल्सिफिकेशन में बाधा आती है, जिससे कंकाल निर्माण में बाधा होती है। और दोस्तों प्रवाल विरंजन से कोरल रीफ की वृद्धि में बाधा होती है। कुछ महत्वपूर्ण परीक्षोपयोगी तथ्यों को देख लेते हैं। दोस्तों धान के खेत, कोयले का खनन, पालतू पशु और आर्द्र भूमि और दीमक किसके स्रोत हैं? तो ये मीथेन गैस के स्रोत हैं। वैश्विक उष्मन या जो global warming के फलस्वरूप किसकी बारंबारता और प्रचंडता बढ़ी है? तो चक्रवात और तूफानों की। पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए एक कारक है, एक ये किसने सुझाया था? तो ये मिलुटिन मिलानकोविच ने सुझाया था कि पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए कारक है। अगला प्रश्न है United Nations Framework Convention on Climate Change यानी unfccc एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जो कब लागू हुई थी? तो तिथि याद रखिएगा 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को। अगला प्रश्न है वह गैस जो धरती पर हानिकारक और लाभदायक दोनों है, तो कार्बन डाइऑक्साइड ये धरती पर हानिकारक और लाभदायक दोनों हैं। आपको बताना है कि कैसे हमने कई बार इस प्रश्न के बारे में चर्चा की है। अगला प्रश्न है वायुमंडल के प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की उपयुक्त सांद्रता कितनी मानी जाती है? तो दशमलव शून्य तीन प्रतिशत मानी जाती है कार्बन की सांद्रता। Momentum for change climate neutral now यह पहल किसके द्वारा प्रवर्तित की गई है? तो ये unfccc के द्वारा प्रवर्तित पहल है। अगला है दोस्तों अत्यधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र जो वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा, तो ये आर्कटिक और ग्रीनलैंड के हिम चादर जो हैं ये अत्यधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र है जो global warming से सबसे पहले प्रभावित होगा, यानी ये अति संवेदनशील क्षेत्र है। अगला है कि वर्ष 2015 में जलवायु परिवर्तन पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 कहाँ आयोजित किया गया था? पेरिस में। और एक प्रश्न और है कि जिस देश को दुनिया में कार्बन निगेटिव देश के रूप में माना जाता है वो है भूटान।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने की थी? तो ये जोसेफ फोरियर का विचार था ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना। और पर्यावरण में ग्रीन हाउस गैसों के उदाहरण कौन हैं? तो एक तो जलवाष्प है, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड, ओजोन और क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सभी महत्वपूर्ण ग्रीन हाउस गैसों की श्रेणी में आते हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों प्रमुख संस्थान और विभाग और उनसे संबंधित स्थान। तो देखिए, देहरादून में हमारा भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग है, जोधपुर में शुष्क वन अनुसंधान संस्थान है, बंगलुरु में institute of wood science and technology, Jorhat Varsha one अनुसंधान संस्थान, तो ये इंपॉर्टेंट है, वर्षा वन अनुसंधान संस्थान जोरहाट में स्थित है। और कोलकाता में भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण विभाग यानी botanical survey of India. Coimbatore में दोस्तों institute of forest genetics and tree breeding है। नई दिल्ली में आप जानते हैं राष्ट्रीय पादप आनुवांशिक संसाधन ब्यूरो। नागपुर में नीरी है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी, ये नागपुर में स्थित है। और वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। दोस्तों अब आइए देखते हैं कुछ प्रमुख शब्द जो पर्यावरण से संबंधित हैं और उनसे संबंधित व्यक्तियों के बारे में। हरित विकास या ग्रीन डेवलपमेंट, ये डब्ल्यू एम एडम्स द्वारा प्रतिपादित या सुझाया गया शब्द है। प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक कौन हैं? तो मसानोबू फुकुओका, ये नेचुरल एग्रीकल्चर या प्राकृतिक कृषि की खोज करता है। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द के जन्मदाता ए जी टांसले हैं। पारिस्थितिकी निके शब्द का आविष्कार ग्रीनेल ने किया था। ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना जोसेफ फोरियर के द्वारा। Ecology शब्द सबसे पहले अर्नेस्ट हैकेल के द्वारा, जैव विविधता रेमंड डैशमैन के द्वारा और बायोस्फीयर रिजर्व एडवर्ड सुवेस के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अगला जो है हमारा परीक्षोपयोगी तथ्य जो परीक्षाओं की दृष्टि से हैं, भारत सरकार ने अब तक कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र या बायोस्फीयर रिजर्व स्थापित किए हैं? तो इनकी संख्या कुल 18 है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर जिले में स्थित कौन सा नेशनल पार्क है? ये दुधवा नेशनल पार्क है। सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? जम्मू और कश्मीर में। और सलीम अली भारत के प्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक रहे हैं और इन्हें फादर ऑफ जो है बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। लोकटक झील भारत में ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है जो कहाँ पर है? ये मणिपुर में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है गुजरात के जूनागढ़ में स्थित है, ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों गिर राष्ट्रीय उद्यान एशियाई शेर के निवास स्थल के लिए प्रसिद्ध है।
यहाँ पर आइए देखते हैं वनों से संबंधित प्रमुख अधिनियमों को। देखिए, वन नीति जो है उन्नीस सौ बावन में घोषित की गई, जिसको 1988 में संशोधित किया गया, जिसको संयुक्त वन प्रबंधन कहा जाता है। भारतीय वन अधिनियम दोस्तों 1927 में पारित किया गया था और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 का है। यहाँ से बार-बार प्रश्न पूछे जाते हैं। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 का है और वन संरक्षण अधिनियम 1980 में पारित किया गया था। दोस्तों, वनों पर आधारित पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 का है और जैव विविधता अधिनियम 2002 में पारित किया गया था। कुछ परीक्षोपयोगी तथ्यों को देख लेते हैं। पर्यावरण और वन पर, वन मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक कब जारी किया गया? 17 अक्टूबर 2014 को। अगला कि यह सूचकांक शहरी क्षेत्रों में वायु प्रदूषण का स्तर बताने के लिए कार्य करता है। तो one number one colour one description यानी एक संख्या एक रंग एक विवरण, ये शहरी क्षेत्रों में वायु प्रदूषण का स्तर बनाने के लिए कार्य करता है। अगला प्रश्न है कि P M two point five, P M ten, S O two और एन ओ टू जिस शहर में वायु प्रदूषण के बढ़ते स्तर का कारण है वो है दिल्ली। अगला है कि जलवायु और स्वच्छ वायु गठबंधन यानी climate and clean air coalition C C A C मुख्यतः जिन प्रदूषकों पर कार्य करता है उसमें मीथेन, काला कार्बन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वायु प्रदूषण नियंत्रण के लिए वायु वी ए वाई यू प्रणाली का शुभारंभ कहाँ किया गया है? दिल्ली में। और ऐसे प्रदूषक जिनके कणों का व्यास दो माइक्रोन से कम होता है वे वायुमंडल से स्वच्छ नहीं किए जा सकते हैं, किसके द्वारा? वर्षा के द्वारा। तो ऐसे कणों का व्यास, ऐसे प्रदूषक जिनके कणों का व्यास दो माइक्रोन से कम होता है वे वायुमंडल से स्वच्छ नहीं किए जा सकते हैं। और अगला है कि वे वायु प्रदूषक जो प्रदूषक स्रोत से सीधे वायु में मिलते हैं, आप जानते हैं उनको प्राइमरी पोल्यूटेंट्स या प्राथमिक प्रदूषक कहते हैं। Carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, ये सभी प्राथमिक प्रदूषक के जो हैं उदाहरण हैं। और अगला प्रश्न जो कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका का जो है प्रथम राष्ट्रीय पार्क येलोस्टोन नेशनल पार्क है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हमने पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया। और ये वीडियो पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का दसवां भाग था।
और दोस्तों इन दसों भाग में हमने एक एक लाइन जो है वो परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और एक वीडियो हम इस पर इसको जो है कंबाइंड रूप में बना देंगे। ये पर्यावरण के सभी पार्ट जो हैं दसों भाग को हम एक में शामिल करते हुए बना देंगे ताकि आप एक ही वीडियो में आप इन सभी प्रश्नों को कवर कर सकें जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आर ओ आर ओ यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, जूनियर हाई स्कूल की परीक्षा, टेट यानी अध्यापक पात्रता परीक्षा, सुपर टेट, यूपी टेट और एशिया पारएफओ यानी सहायक वन संरक्षक और वन क्षेत्राधिकारी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।